नमस्कार जोहार जहार जहारखन का एक मात्र सरकारी न्यूज चैनल किलीर न्यूज में आपका स्वागत है समस्या किसान से जुड़ा हो या हो पारा सिक्षकों का मुद्दा हर ख़बर पर होगी हमारी पहनी नजल सभी ख़बर सिलेक्टेट और काम की है तो वीडियो के अंतक बने रहें साथ ही आप न्यूज को किस गाउं या सर से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताइए आज का लाइक है में एक सो रखते हैं उमीद है कि आप इसे पूरा करेंगे और रोजाना पंचाज चुनाओ का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकन को ब्रिश करें तो चलिए जानते हैं आज का मुख्य समाचार जारखन के एक्स सीएम रगुवारदास बोले नियुक्ति वर्ष घोशितकर नोकरिया देना भूल गई हैं अभी तक हैंन सरकार नहीं नियमा वली नहीं बना पाई है एक मामे नियमा वली में सुधार का दवा भी अब पूरा नहीं होता दिख रहा है पूरी सेम रगुवरदास ने कहा कि इसी प्रकार पंचाज सचीव सायक पुलीस पारा सिक्षक आधी हर कोई आंदोलन करने को मजबूर है पारा सिक्षक के मामले में तो नियमा वली बेतमान कल्यान कोष के गठन समेत अन्य चीजो कून की सरकार ने ड्रॉप्ट त्यार किया था अब केवल जवरत है उसे कैबिनेट में लाकर पारित करने की सरकार की नियत युवाओं को रोजगार देने की नहीं लगती है बड़े बड़े वादे कर सत्ता हासिल कर लिया है और अब ज़ारकन की युवाँ को चलने का काम कर रहे है बबुआ राज में अब तक ज़ारकन वासी चले जाएंगे ज़ारकन में दो दीन भारी बारिज की चेतावनी जानिये 27 जुलाई तक मौसम का हाल मौसम विभागने ज़ारकन में हाय अलर जारी किया है राजी के सभी जीलों के अगले 48 घंटे तक गरजन के साथ मुसलाधार वारिष की समावना जाता ही है बुदवार को राजधानी राची में दोपर बाद वारिष सुरू हो गई है आसमान में बादल चाय हुए है वही राजग में आगामी 27 जुलाई 2001 तक मेग गरजन के साथ हलके से मध्यम दर्जे की बारिष होगी जारकन में संगटन की मजबूती से तै होगा कुर्शी का केल सीम हैमन सोरे पर सबको साधने कीचिन होती जारकन में हैमन सोरेन सरकार के पहले इम्तिहान की घड़ी सामने आ गई है ये इम्तिहान सत्तादारी दलों के बीच बहतर तालमेल की हकिकत को बया करेगी बिस सुत्री से लेकर निगरानी समिती वबोड निगम से लेकर आयोक कुर्शी को लेकर राजनितिक तेजो गई है जीला और परकन अस्तर पर संगटन की मजबूती और कमजोरी की आदार पर कुर्शी का केल सुरू होने जा रहा है सरकार गठन के बाद पहली बार हैमन सोरेन सरकार का इंतिहान होने जा रहा है इस इंतिहान में हैमन सोरेन के समक्च अपने सयोगी दलों को कुछ रखने की चुनोती होगी बिस सुत्री की बात हो या निगरानी समिती बोड निगम की बात हो आयोग मटवारे पर सतादारी दलों के कायर करताओं से लिकर बड़े नेताओं और विधावकों की नजरे इस पर टिकी है राष्टे जनतादल ने सरकार का सहुगी दल होने के नाथे अपना दवा पेस कर दिया है दवा विधान सवा में मिली सीट और उसके परदस्टन के साथ साथ जनाधार वाले छेतर को लेकर चोहत्तर हजार सेविका सहाईका को मिलेगा चार महिने का मांदे आंदोलन अस्तगित जारखन राज या अंगन बाड़ी करम चारी संयुक्त संगर्स मोर्चा ने 22 जुलाई से सुरू करने वाले अपने आंदोलन को अस्तगित कर दिया है या अंदोलन बकाय मांदे के भुकतान को लेकर होने वाला था ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि महिला कल्यान वन बाल विकास विवाग की ओर से बकाय मांदे की राज से आवांठित कर दी है इसे अबाबाद विवाग की ओर से जीलो को पत्तर भी जारी कर दिया गया है बताते चले की पिछले चार महिने से आंगनबाडी कर्मियों को मांदे भुकता नहीं किया गया है इसे लेकर आंगनबाडी संकी और से मुक्ह मंतरी, मुक्ह सचीव, बाल कल्यान विवाक के सचीव को पत्तर लिखा गया है जारखन में पंचायत परतिनीध्यों का कारेकाल सनाब्त हो चुका है, लेकिन अधिगारिक तोर पर इसकी पूष्टी अभी तक नहीं की गई है पंचायत परतिनीधी पसो पेस में है कि आकिर उनके साथ क्या होने बाला है, जबकि सरकार की तरफ से कारेकाल को बढ़ाने बाला अध्यदेश त्यार कर लिया गया है राजपाल की तरफ से मंजूरी भी मिल गई है, लेकिन अभी तक विभाग की तरफ से किसी जिले को इस बावत की कोई सुषना नहीं दी गई है इस उपापों की इस्तिती में सबसे ज़्यदा परिसानी का सामना मुख्या को करना पड़ रहा है जार खान पुलीस को बड़ी काम्याबी पी एल एपाई जोनल कमांडर अजय पूर्ती सहीत आठ नक्सली गिरपतार जार खान पुलीस के लिए जुलाई का महिना काम्याबी लेकर आया है, पुलीस को लगातार सफ़ता मिल रही है हाली में सुर्क चैवलों ने जहां बुदेश्वर और सनिचार सुरिंजे से इनामी नक्सली को डेर किया वही अब नक्सली संगठन पी एल एपाई जोनल कमांडर अजय पूर्ती सहीत आठ नक्सली को पसिम सिमुम जिले ने गिरपतार किया है पुलिस ने अभियान चला कर जोनल कमांडर समेत आठ पी एल एपाई उग्रवादी को गिरपतार किया है सभी गिरपतार नक्सली से पुलिस पुस्ताच कर रही है ऐसा भी होता है सिवियाई के हातों गिरपतार से बचने के लिए हाई कोट को दिखलाई मिर्तियों की जूटी सुचना मौत आई तो भनग भी नहीं लगी जीस आरोपीत ने कभी जेल जाने से बचने के लिए हाई कोट में अपने मरने की जूटी सुचना दी थी उसकी आखिकार अब जेल में ही मौत हो गई है मौत की जूटी सुजना देकर कोट को गुमरा करने के कारण पिछले माही गिरबतार कर धनबाद जेल बेजे गए असी वर्षिय सजायापता बंदी दिलीव कुमार मुकर जी की मंगलवार को इलाज के दोरान SNMMCH में मौत हो गई है उन्हें 24 जून को सिव्याई नगीर अपतार कर धनबाद जेल बेजे था 28 जुलाई को फिर दिलीव कुमार की तरवेज खराब हो गई जेल परसासर ने बंदी को MNMCH में भरती करा है जहां मंगलवार को उन की मौत हो गई आजिव का फॉर्म फ्रेज के जरिये ताजी सब्जियों की होम डिलिवरी की सहराना ग्रामीन विकास सची ने दिये कई निर्देश राश्ट ग्रामीन आजीव का मिशन अंतरगात नाची में संचालित आजीव का फर्म फ्रेज के जरिये ताजी सब्जों की होम डिलिवरी सर्विज की जारखंड ग्रामीन विकास सची डाक्टर मनिश रंजय ने साराना की है साथ ही इसे अन्य राज्यों में शुरू करने वन पलास उत्पादों को भी इसमें से जोडने का निर्देश दिया है इसके अलाबार राज्य में जैवी केती को बड़े अस्तर पर बढ़ाने की जरुत पर बल दिया है ग्रामीन विकास विभाग के अधिन संचालित जार्खन इस्टेट लाइभूड प्रोमोशन सोसाइटी द्वारा की रनवीत विभिन्य योजनाओ की परगती की ग्रामीन विकास सचीव डाक्टर मनिस नजन ने राची के हैल इस्थित जे एस एल फियेस राज्य करयाले में समिक्षा की इस मोके पर उन्होंने आजुका फोरम फिरेस मारल को अन्ने जीलों में विश्थार करने के साथ साथ सर्टिफिकेशन कराना भी सुनिशित करने पर जोड़ दिया अब खबर देश विदेश और देश की विभिने योजनाओं से टोकियो 2020 उद्गाटन समारों में मौझूद रहेंगे 15 देशों के नेता कोवीड महामारी से प्रभाईत टोकियो उलम्पिक खेलों के सुक्रुबार को होने बाले उद्गाटन समारों के दोरान लगबग 15 देशों के नेताओं के मौझूद रहने की समावना है जपान में आरही खबरों के अनुसार समारों के दोरा नीजी तोर पर इस्टेडियों में मौझूद रहने वाले लोगों की संक्या हाजार के आसपास हो सकती है जपान सरकार के मुख्य कैबिनेट सचीव कात्सू नोबू केटो के हवाले से क्योडो समाचार एजिंसी ने कहा की कोबिट-19 महामारी से संक्रमन के जोकिम को नियंतित करने के आयुजुकों के परियास के ताहत राष्ट एस्टेडिय में उद्गाटन समारों के दोरा लोगों की मौझूदी को सिमित करने का पहश्चा लिया गया है परियाटन से जूड़े लोगों के लिए उत्राखन सरकार ने की 200 करोर के रहात पेकेज की घोषना उत्राखन CMO के मुताबिक मुक मंदरी उसकर सिंग धामी में राज्ये में परियाटन हुऊ चार धाम यात्रा सावं दित गतविदियों से जूड़े लोगों के लिए 200 करो पर्मुख ने कहा इंसान से इंसान में बढ़ फ्लू के फैलने के सबूत नहीं लोग नहीं डरें भारत में एच फाइप एनुवान वर्फुरुप से इस साल की पहली मौत दर्ज होने के बाद दिली एंस के परमुख रंदीप गुलेरिया ने कहा कि एच फाइप एनुवान इंसान से इंसान में फैलने के सबूत नहीं है इसलिए डरने की जवर्वत नहीं है उन्होंने का की जहां पहली मौत दर्ज हुई है वहां नजर रखने और कांटेक्ट्रेट्रेसिंग की जवर्वत है हार्याना बोड ने सक्षिनिक सत्रथ 2021-22 के लिए दस्वी और बार्व यह फैस्ट्रा लिया गया है राज्य बोड ने 2020 में भी दस्वी और बार्वी का पाठिकरम 30% घटाया था सोतंतरता दिवास को लेकर लाल किला 12 जुलाई से 15 अगस्त तक से लानियों के लिए बंद भारतिया पुरा तत्वक सरोष्चन ने कहा कि सोतंतरत दिवस की तैयारों के मद्द नजर 21 जुलाई से 15 अगस्त तक लाल किला से लानियों के लिए बंद कर दिया गया है गौरवतले की सुरक्षा कारणों को कोबिट 19 को ध्यान में रखते हुए डिली पुलिश ने 15 जुलाई से ही लाल किले को बंद करने का सुझाव दिया था चीन ने किया 600 किलोमेटर परति घंटे की अधिकतम रपतार वाली ट्रेन का अनावरन चीन ने अपनी नई हाई स्पीट मेगलवे ट्रेन का अनावरन किया है जिसकी अधिकतम रपतार 600 किलोमेटर परति घंटा है और कहा कि ये दुनिया में मौझूद जमीन पर चलने वाला सबसे तेज वहान है ट्रेन को 600 किलोमेटर परति घंटा के रपतार से बिजिंग से संगाई तक 1000 किलोमेटर की दूरी तय करने में सीर पे ढ़ाई घंटे लगेगा दिली हाई कोट ने कहा कि उमीद है कि दिली सरकार दो-तीन दिनों में इस्पाक खोलने पर अंतिम फैसल लेगी हाई कोट ने आगे कहा कि अगर 27 जुलाई तक कोई फैसला नहीं लिया जाता है तो आदालज इस मामले को लिए कर सुनवाई करेगी CBAC ने कहा प्राइबेट स्टूडेंट नहीं होंगे प्रमोड 16 अगस से सुरू होंगे एकजाम कोरोना काल में केंद्रे मादमिक सिक्चा बोड के प्राइबेट स्टूडेंट को रहत नहीं मिली है CBAC ने कक्चा 10 और 12 के प्राइबेट स्टूडेंट के लिए परिच्चा की तारीकों का एलान कर दिया है ये एकजाम 16 अगस से 15 सितमर के बीच आयो जित होंगे कोरोना की वज़ा से 10 और 12 के रेगूलर स्टूडेंट की परिचाएं रद कर उन्हें पर्मोट कर दिया गया था मगर प्राइबेट स्टूडेंट को एकजाम देना होगा तीसरी लहर में कोरोना केस बढ़े इस राज्य में संपून लोगडाउन का एलान देश में तीसरी लहर के असनका के बीच केरल समेथ कुछ राज्यों में कोरोना के मामले तेजी जाई है इसके चलते केरल सरकार ने दो दिनों के संपून लोगडाउन का एलान किया है परदेश में 24 और 25 जुलाई को आवेश्यक सेवां को चोड़ कर सब कुछ बंद रहेगा कुछ जिलो में पॉजिटिव टीविदर 10% ज्यादा है केरल सरकार को पुर्य राज में बड़े अस्तर पर टेस्टिंग अभियान चलाईगी जिसमें 3 लाख लोगों को कोरोना जाज की जाईगी माराश्ट के पांच जीलो में रेड अलर्ट मुंबई में बारिस जारी देखे दिली समेच अन्ने राजों का मौसम अपडेट मानसुनी बारिस आफ़ज बनकर बरस रही है पहारी इलाकों सिलेकर मैदानी राजों तक तबाई के निसान दिक रहे हैं यूपी, बिहार, राजस्तान, गुजरात, दिली, मद्यपरदेश, महराश्ट, हिमाचल परदेश और उत्राकांड समेथ कही राजों में भारी बारिस से लोग परिशान है कही सहरों में पानी घरों में घुज गया है तो कुछ जगों उपनती नदियों के तबाई माचाही है पहारी इलाकों में लेंड, सलाइड और नदियों में बार के पानी से कही घर तबाह हो गये हैं वहीं कहीं हावेवे भी अबूध हो गये हैं TRDO ने नहीं पीडी की आकास मिसाइल किया सफल परिक्षण से ना की बढ़ेगी ताकत रक्षा, अनुसंधान और भिकास संगठान यानी DRDO ने बूदवार को अपने देश में बिक्षित कम बजन वाला ओर नहीं पीडी की आकास मिसाइल एक सता से हवा में मार्क करने बाले मिसाइल का सफलता पूरुवक परिक्षन किया एक अधिकारिक बयान के अनुसार मैन पोर्टिबल एंटी टेंक गैडेड मिसाइल को थर्मल साइट के साथ एकी किरित एक मैन पोर्टिबल लॉंचर से लॉंच किया गया था परिक्षन के दोरान मिसाइल ने अपने टार्गेट को नुश्ट कर दिया अकास मिसाइल का और इसा के तर से एकिक्रित परिक्षन रेंज से सफलता पुरुवक परिक्षन क्या गया मिसाइल ने डारेक्ट एटेक मोड में टार्गेट को मारा और इसे नश कर दिया इसके साथ ही डियाडियों ने कहा मिसन के सभी उधिस्टों को पुरा क्या गया मिसाइल का पहले ही मैक्सिमम रेंज का सफलता पुर्वक परिक्षन के आएदा चुका है करनाटक के गिरी मंत्री का ऐलान राजी में नहीं होगा नितित्व परिवर्तन सीम बने रहेंगे बियस यदुरपा करनाटेक में नेतित्व परिवर्तन की अठ लोकों पर बिराम लगाते हुए राजी के गिरी मंत्री वसव राज बुमपई ने बुधुबार को कहा कि मुख्य मंत्री बियस यदुरपा अपने पत्पर बने रहेंगे समाचार एजेंसी एन आई के मुताबिग वसव राज बुमपई ने कहा कि मुख्य मंत्री यदुरपा अपने पत्पर बने रहेंगे उनने खूद कहा कि है और हमारे परभारी अरुन सिंग ने भी यह कहा कि विपत्पर निसाना साथते हुए संसस सद्र के बीच दिली सरकार ने दी इजादत नए किरिशी कानूनों के खिलाप आंदोलन कर रहें किसानों को दिली में जंतर मंतर पर परदस्टन की इजादत मिल गई है यह पर्मिशन 22 जुलाई से लिकर 9 अगस्त तक है परदस्टन का समय सुभई 11 बजे से साम 5 बजे तक रहेगा दिली डिजास्टर मैनेजमेंट आथोरिटी ने सर्तों के साथ परदस्टन की मंजुरी दी है गुरवार से सुरू हो रहे किसानों की इस परदस्टन रोज 200 से ज्यादा किसान सामील नहीं हो सकेंगे साथ ही उन्हें कोरोना प्रटोकाल का भी ध्यान रखना होगा न्यूज एजेसी पिटी आई के सुत्र के मुताबिक दिली पुलिस के ओर से वी परदस्टन के परमिशन मिल चुकी है बता जारा कि किसान सिंधू बोडर से पुलिस स्कॉर्ट के अधनतर मंतर तक ले जाए ममता बनर जी का खेलो इंडिया जब तक भाजपा साप नहीं होगी तब तक पूरे देश में खेला होबे 16 अगर्श को खेला दिवस को होगी शुरुआद बंगाल की मुख मंतरी ममता बनर जी ने बूदबार को उत्तर पर देश दिली और गुजरा समेत कई राज़ो में मेगा वर्चुल रेली की सहीद दिवस पर की गई इस वर्चुल रेली से ममता ने जाहिर कर दी आए कि बंगाल बिदान सबाज चुनाओ जीतने के बाद उनकी नजर अब दिली की सरकार पर है ममता ने कहा कि अब तक भाज़पा पूरे देश से साप नहीं हो जाती तब तक सभी राज़ों में खेला होगा उन्होंने कहा कि हम 16 अगस को खेला दिवस की सुरुवात करेंगे और गरीब बचों को फुटबोल बाटेंगे कस्तुरबा गांधी बालिका बिद्याले में टीचर और कुक की भरती इतनी मिलेगी सरेली उत्तर परदेश के कुशिनगर इस्तित कस्तुरबा गांधी आवास्य बिद्याले द्यालों में फूल टाइम वब पार्टाइम टीचर और असिस्टेंट कोट के 45 पदोफ भरती का बिग्या पंजाली क्या गया है इसके लिए अभियर्ति को ओल्लाइन आवेदन भरने के आवेदन फॉन की कुशिनगर जीले के वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड किये जा सकती है आवेदन के अंतिम्तिती पांच दगस्त है नोटिपेकेशन के अनुसारी भरती आख कुशिनगर जीले में संचालीद चौदर कस्तुरुआ गांधी आवास से भी द्यारे होगी हिमाचल सरकार ने लागू किया नया मोटर वीकल एक्ट माने कौन सा नियम तोने पर होगा कितना जुर्माना हिमाचल सरकार ने नया मोटर वीकल एक्ट लागू कर दिया है परिवन विवाग ने मंगलवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दिया है अधिसूचित इस एक्ट को गजट में प्रकाशित करने के बाद परदेश में बहानों को चलान की नहीं दरे लागू हो जाएगी संसोधित नहीं मोटर विकल एक्ट में अब ये नियम तो ने पर जुर्माने के लिए नियम जुर्माना रासी, सीट बेल्ट ना लगाने पर पंदरसो जुर्माना किसी योग के वाहन चलाने पर पंदरह हजार जुर्माना वाहन चलाते वक्त धोनिया वाई परदुस्वन करना 15,000 जुर माना अनधिय किरित व्यक्ति को वहान चलाने की अनुमति देने पर 7,000 जुर माना चालक के पास लाइसेंस नहीं पाया जाना 15,000 जुर माना बिनार रेस्टेशन और फिटनेस के वहान चलाने पर पंदर हजार जुर्माना LMB को लिमिटेट स्पीड से ज्यादा दोड़ने पर तीन हजार जुर्माना मेडियम गूर्ट्स और हैबी पैसेंजर वहानों को निजादित गति से चलाने पर छे हजार का जुर्माना ड्राइबिंग करते वक्त मोबाइल या दूसरा उपकरान पर्यों करने पर साथ जुर्माना दूसरी बार या अगले तीन साल तक दोबारा यह गल्ति करने पर पंदर हजार जुर्माना अपंग या किसी बीमारी बेक्ति के वहान चलाने पर भी अब खेर नहीं होगी जम्मू कस्मीर की महला से साधी करने बाले अन्य राजवासी पती को भी मिलेगा डो मिसाइल